ओके प्यारे बच्चों <clears throat> लेट्स स्टार्ट टुडेज लेक्चर। और आज के लेक्चर में जो हम लोग सीखने वाले हैं वो है स्पीड एंड वेलोसिटी। ठीक है, स्पीड एंड वेलोसिटी के बारे में सीखने वाले हैं। लास्ट लेक्चर में हमने क्या सीखा बेटा? लास्ट लेक्चर में हमने सीखा था डिस्टेंस एंड डिस्प्लेसमेंट के बारे में। ठीक है, तो डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट का जो कंसेप्ट आपने सीखा था उसका बहुत ज्यादा यूज होने वाला है यहाँ पर, तो आपको वो चीजें भी माइंड में रखनी है। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं स्पीड और वेलोसिटी के बारे में। तो इससे, इसमें हम पहले जो स्टार्ट करेंगे वो है speed. So what is speed? देखो, तो लास्ट टाइम हमने डिस्कस किया था कि लेट्स से कि ये आपका घर है और ये आपका स्कूल है। आप अपने घर से स्कूल को जाते हो तो कई सारे रास्ते हो सकते हैं। ठीक है, एक सीधा सीधा रास्ता हो सकता है, घुमा फिरा के हो सकते हैं, तो अलग-अलग रास्ते हो सकते हैं। तो इस रास्ते पे जब आप चलते हैं, ठीक है, तो जितनी भी लेंथ इसकी ट्रेवल करते हैं उसको आप डिस्टेंस कहते हैं, और शॉर्टेस्ट लेंथ जो होता है उसको आप डिस्प्लेसमेंट कहते हैं। ये दो चीजें हमने लास्ट लेक्चर में सीखा था। अब बेटा, जब आपके सामने से कोई क्रॉस हो रहा होता है, आपके सामने से जब कोई गुजर रहा होता है, ठीक है, तो आपके दिमाग में एक सिंपल सा सवाल आता है कि वो ऑब्जेक्ट, वो बॉडी कितना स्लो या कितना फास्ट मूव कर रहा है, हाउ स्लोली और how fast the body is moving. तो इस सवाल का जो आंसर है वो आपको कौन देता है? स्पीड। ठीक है, तो what is physical significance of speed? This is the quantity which tells you how slow और how fast the body is moving. Clear? तो ये हुआ। अब ये इसकी आइडिया कैसे लगेगा आपको कि भाई, अ, फलानी चीज ज्यादा तेज चल रही है या स्लो चल रही है, इस चीज का आइडिया कैसे पता चलेगा आपको? तो हम ये देखते हैं कि इसने कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया, हम्म, कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया। लेट्स से कि इसने डी डिस्टेंस ट्रेवल किया और इस डी डिस्टेंस को ट्रेवल करने में उसने टी टाइम लगाया। ठीक है, तो अगर हमने इनको डिवाइड किया, डिस्टेंस अपॉन टाइम किया, ठीक है, ये जो रेट होता है डिस्टेंस का टाइम के साथ, इसी को हम कहते हैं speed. So how to define speed? हाँ, how to define speed? It is defined as the distance, the distance travelled by a body per unit time is called speed. Distance traveled per by a body per unit time is called speed. आगे बात समझ में, this is the definition of speed. Okay, इसको हम लोग it is denoted by v से शो करते हैं। तो v बराबर क्या हो गया बेटा? Distance upon time. हम्म, v बराबर क्या हो गया? Distance upon time. क्लियर? अब अगर आपको ये मिल गया बेटा तो आप दूसरी चीज बता सकते हो कि इसका एसआई यूनिट क्या होगा। चलो तो सोचो इसका एसआई यूनिट क्या होगा। इट्स एसआई यूनिट इज क्या होगा बेटे? डिस्टेंस का क्या होता है? मीटर। टाइम का क्या होता है? सेकेंड। क्या बन गया बेटा? मीटर पर सेकेंड, मीटर पर सेकेंड। ठीक है, एसआई यूनिट क्या है? मीटर पर सेकेंड। ओके, अब बेटे आपको याद हो अगर तो अपन डेली लाइफ में जनरली स्पीड को कैसे एक्सप्रेस करते हैं? किलोमीटर पर आवर, है ना। हमारी गाड़ी कैसे चल रही है भाई? 100 किलोमीटर पर आवर से चल रही है, 80 किलोमीटर पर आवर से चल रही है। जनरली हम लोग बोलचाल में क्या करते हैं? किलोमीटर पर आवर में यूज करते हैं, है ना। SI unit metre per second है, but kilometre per, per hour is more popular unit. तो आप मीटर पर सेकेंड में भी एक्सप्रेस कर सकते हो स्पीड को, और दूसरा तरीका क्या है? किलोमीटर पर आवर। आपको इनके बीच का कन्वर्जन आना चाहिए, ठीक है, इसके बीच का कन्वर्जन आना चाहिए। तो याद रखें कि अगर आपको मीटर पर सेकेंड को किलोमीटर पर आवर में कन्वर्ट करना है, ठीक है, मीटर पर सेकेंड को किलोमीटर पर आवर में कन्वर्ट करना है, तो आप इसको क्या करें, 18 बाय 5 से मल्टीप्लाई कर दें, ठीक है। अगर मीटर पर सेकेंड को 18 बाय 5 से मल्टीप्लाई कर दोगे तो ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? किलोमीटर पर आवर में कन्वर्ट हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल अगर मान लो 20 मीटर पर सेकेंड है, 20 मीटर पर सेकेंड है, इसको आपको किलोमीटर पर आवर में बदलना है, तो you just multiply it with 18 by 5, तो 5 फोर जा क्या आ जाएगा बेटा? 20 हो जाएगा। तो 18 फोर जा क्या हो गया? 72 kilometre per hour. So you comfortably converted metre per second into kilometre per hour. Similarly अगर मान लो अपने को, अ, <clears throat> 30 मीटर पर सेकेंड को कन्वर्ट करना है किलोमीटर पर आवर में, you just simply multiply it with 18 by 5। 5 से क्या होता है बेटा, 6 टाइम्स में 18 6 का क्या हो जाएगा, 108 किलोमीटर पर। आ रही बात समझ में? तो आसानी से आप इसको क्या कर सकते हो, कन्वर्ट कर सकते हो। सिमिलरली अगर आपको किलोमीटर पर आवर को मीटर पर सेकेंड बनाना हो, ठीक है, किलोमीटर पर आवर से मीटर पर सेकेंड में कन्वर्ट करना हो, तो this time you multiply it with 5 by 18, ठीक है, तो ये मीटर पर सेकेंड में आ जाएगा। तो कैसे याद रखना है बेटा, सी मीटर पर सेकेंड एक छोटा यूनिट है, किलोमीटर पर आवर एक बड़ा यूनिट है। तो छोटे को बड़ा करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा बेटा, बड़े से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। और किलोमीटर पर आवर से जब आप मीटर पर सेकंड कन्वर्ट करते हो तो बड़े को छोटा कर रहे हो, तो बड़े को छोटा करने के लिए छोटे से मल्टीप्लाई करोगे, है ना। तो 18 बाई 5 और 5 बाई 18 में बड़ा छोटा कौन है ये तो आपको समझ में ही आता है। 18 by 5 is greater, 5 by 18 is smaller, है ना। तो इस तरीके से आपको याद रखना है ताकि आप आसानी से कन्वर्ट कर सको, ठीक है। लाइक कि हमें मुझे मान लो 36 किलोमीटर पर आवर को कन्वर्ट करना है, तो will simply multiply it with 5 by 18, 18 to जा, तो ये आ गया बेटा 10 मीटर पर सेकेंड। आगे बात समझ में? तो in this way you can convert metre per second into kilometre per hour, kilometre per hour into metre per second, whatever is the use in your question use it. Okay, तो दो बातें समझ में आ गया कि इसका एसआई यूनिट क्या है, कैसे डिनोट करते हैं, क्या डेफिनेशन है। ओके, अब हम बात करते हैं इसके डायमेंशनल फॉर्मूला के बारे में। याद करो मैंने बताया था इट्स डायमेंशनल फॉर्मूला, ठीक है। तो डायमेंशनल फॉर्मूला कैसे लिखते थे बेटा, क्या चीज है, डिस्टेंस है। डिस्टेंस यानी क्या बेटा, लेंथ। लेंथ को किससे, एल से। टी क्या चीज है, टाइम है। टाइम को क्या से, टी से। तो क्या लिख सकते हैं बेटा इसको, एल टी माइनस वन, ठीक है। तो इसका डायमेंशनल फॉर्मूला होता है एल टी माइनस वन, ठीक है। This is the dimensional formula of speed. अब सवाल उठता है कि ये किस टाइप की क्वांटिटी है, तो बेटे ये स्केलर क्वांटिटी है। It is a scalar quantity, it is a scalar quantity. हारी बात समझ में? Then याद रखना बेटा कि जो स्पीड होता है, ठीक है, स्पीड जो होता है वो कभी भी नेगेटिव नहीं हो सकता। It can never be negative, ठीक है, it can never be negative. Reason फिर से वही है, क्यों? क्योंकि ये स्केलर क्वांटिटी है, है ना। जैसा डिस्टेंस में हमने बोला था स्केलर क्वांटिटी है, इसके पास सिर्फ मैग्नीट्यूड होता है, है ना, तो ये नेगेटिव नहीं हो सकता। So this is all about speed, clear.
अब आपको हम सिखाएँगे कि स्पीड के ऊपर क्वेश्चंस कैसे करने हैं। हाउ टू फाइंड स्पीड. तो बहुत ही आसान है। अभी हमने सीखा कि स्पीड के लिए आपको क्या चाहिए बेटा, दो चीजें चाहिए, आपको डिस्टेंस पता होना चाहिए एंड आपको टाइम पता होना चाहिए। दोनों को आप डिवाइड करेंगे और यू विल गेट स्पीड। ठीक है, तो विल सी सम एग्जांपल्स। ठीक है बेटे, तो मान लो कि Ram travels 20 metre in half second, half second, find his speed. ठीक है, तो क्या हो जाएगा बेटे, क्या हो जाएगा इसका? तो आपको क्या दिया हुआ है बेटा, व्हाट इज दिस 20 मीटर है ना, this 20 metre is distance, 20 metre, and what is this half second, this is time, so time is half second. Okay, क्या चाहिए आपको, स्पीड चाहिए, तो स्पीड इक्वल्स टू क्या, क्या पढ़ रखा है हमने, distance upon time. So how much is distance, 20, how much is time, half, so this 2 will get upside, so this is 40 meter per second. Okay, this is 40 meter per second. अच्छे से समझ में आ गया बेटा। अगर हमें किसी ने कहा होता कि इसको किलोमीटर पर आवर में कन्वर्ट करो, तो what we will do, 40 metre पर सेकेंड को क्या करना है, किलोमीटर पर आवर में बदलना है। तो क्या करना है बेटा, 18 बाय 5 से मल्टीप्लाई करेंगे। 5 से क्या होता है बेटा, अ, 40 टाइम्स, अ, 8 टाइम्स में 40 हो जाएगा, तो 18 इंटू 8 कितना हो जाएगा बेटा, बोलिए 144 है ना, 144 मी-, अ, किलोमीटर पर आवर हो जाएगा। हम्म, 144 किलोमीटर पर आवर आ जाएगा। क्लियर है मेरी बात? तो this is how to find speed. Clear? अब हम लोग बात करेंगे नेक्स्ट, एक और एग्जांपल दे देता हूँ मैं आपको, एग्जांपल कि a boy went from Mumbai to Pune traveling 120 kilometer, 120 kilometer in 90 minutes, in 90 minutes. Find his speed. ठीक है, find his speed. So how to solve this? क्या करना है आपको? तो what is this 120? What is this 120? This time this is distance 120 kilometer, and what is this 90 minutes? This is time. So time is 90 minute. अगर हमने इसको किलोमीटर में, सेकेंड में बदला बेटा, या आवर्स में बदला, तो क्या होगा? 90 बाय 60, है ना। मिनट्स को आवर में बदलने के लिए क्या करना पड़ता है? 60 से डिवाइड करना पड़ता है। ये गया बेटा, 3 से 3, 3 से 2, ठीक है, तो 3 बाई टू आवर्स ऐसे करके आया हमारे पास। तो चूंकि अभी आपने पढ़ा है v इक्वल्स टू क्या होता है? डिस्टेंस अपॉन टाइम होता है। तो how much is distance? 120 kilometre. How much is time? 3 by two hours. This 2 will get upside, 2 into 120 by 3 kilometer per hour. हम्म? 3 से क्या हो गया बेटा? 40 times. So 42 are how much? 80. So the answer is 80 kilometer per hour. This is speed. ठीक है, उसकी स्पीड कितनी थी? 80 किलोमीटर पर आवर थी। आगे बात समझ में? तो like this you have to find speed. आगे बढ़ते हैं, अब हम बात करने वाले हैं टाइप ऑफ, टाइप ऑफ स्पीड के बारे में। ठीक है, what we are going to talk, type of speed के बारे में कैसे करते हैं टाइप ऑफ स्पीड। तो बेटे मेनली दो टाइप के स्पीड होते हैं। पहला होता है average speed, average speed, and दूसरा होता है इंस्टेंटेनियस स्पीड, इंस्टेंटेनियस स्पीड। ठीक है, average speed and instantaneous speed, ये दो चीजें अपने को समझ में आई। ठीक है, तो ये होता है स्पीड के टाइप्स। तो we will talk about average speed and instantaneous speed one by one. So first of all let's start with instant, uh, average speed.
Average speed. सो बच्चों, जब आप मान लो एक जगह से स्टार्ट करते हो, मान लो आपने अपने घर से शुरुआत की, घर से आप एक बाइक लेकर के या स्कूटी लेकर के या कार लेकर के निकले और सपोज कहीं जाते हो, मान लो स्कूल को आने के लिए निकले हो आप, तो बेटे घर से जब आपने अपनी बाइक, स्कूटी, कार जो भी है वो स्टार्ट किया है ना, तो स्टार्ट करते वक्त उसकी स्पीड क्या होती है? जीरो होती है। फिर आप उसको एक्सेलरेशन देते हो, है ना, उसकी एक्सेलरेटर को दबाते हो तो उसकी स्पीड बढ़ने लगती है, स्पीड बढ़ते बढ़ते बढ़ते, है ना, फिर आप गाड़ी को आगे बढ़ा देते हो, बढ़ा आगे बढ़ते जाती है, बढ़ते जाती है। तो क्या आप हर समय एक ही स्पीड पे चलते हो या आपकी स्पीड हर समय बदलती रहती है? तो ऑब्वियसली आपकी जो स्पीड है वो हर समय बदलती रह सकती है। कैसे? अगर मान लो आपके रास्ते में स्पीड ब्रेकर आया, थोड़ा स्लो करना पड़ेगा, है ना। अगर मान लो कोई रास्ते में आदमी आ गया तो आपको स्लो करना पड़ सकता है, ब्रेक लगाना पड़ सकता है। कोई आपका फ्रेंड मिल गया तो उससे बात करने के लिए आपको रुकना भी पड़ सकता है। तो आप क्या करते हो, हर समय आपकी स्पीड बढ़ती घटती रहती है। कभी आपको खाली रास्ता मिल गया तो आप फुल स्पीड पे चलाओगे, कभी आपको थोड़ा सा ट्रैफिक वाला एरिया मिल गया तो वहाँ आपको स्लो चलाना पड़ेगा। तो अकॉर्डिंग टू द सिचुएशन आपकी स्पीड को क्या करना होता है, घटाना बढ़ाना होता है। हर समय स्पीड सेम तो नहीं रहता। तो अब अगर कोई आपसे पूछेगा कि बेटा बताओ घर से आप जब स्कूल को आ रहे थे तो कौन से स्पीड से आ रहे थे, तो आपके पास इतना टाइम नहीं रहेगा कि आप पूरी कहानी सब सुनाओ कि भैया दस बज के एक मिनट पे हमने गाड़ी स्टार्ट की, दस बज के दो मिनट पे हमारे पास एक ब्रेकर आया तो हमने स्पीड को कम कर दिया, हमारा एक हमारे रास्ते में एक आदमी आ गया, हमें ब्रेक लगाना पड़ा, स्पीड जीरो हो गया, एक दोस्त मिल गया उससे बात करने के लिए रुकना पड़ा, स्पीड जीरो हो गया, है ना। इस तरीके से पूरी कहानी तो आप नहीं सुनाओगे, नहीं सुना सकते, है ना। तो क्या बताओगे आप? तो इसके लिए तरीका क्या है कि हम उसको एवरेज स्पीड बताते हैं। पूरी नाम कहानी ना सुना करके हम क्या करते हैं, उसको एवरेज स्पीड कह बताते हैं। एवरेज स्पीड जब हमें बताना होता है तो हमें इन दुनियादारी से मतलब नहीं रहता, अपने को सिर्फ क्या देखना है कि हमने टोटल कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया, घर से स्कूल आते वक्त हमने टोटल कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया। आ रही बात समझ में? ओके। तो बेटे इस डिस्टेंस को ट्रेवल करने में आपको टाइम कितना लगा, ये दूसरी चीज है जो आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। जब ये दो चीजें पता है तो हम क्या करते हैं, है ना, सीधा सीधा एवरेज स्पीड निकाल लेते हैं, जो कहता है कि total distance upon total time, total distance upon total time से मतलब होता है। So what is average speed? So average speed is the ratio of total distance travelled to the total time taken to travel that distance, ठीक है।
तो कैसे एवरेज स्पीड को डिफाइन करेंगे बेटा? The ratio of ratio of total distance traveled to the total time taken, total time taken to travel that distance is called average speed. क्या कहलाता है? एवरेज स्पीड कहलाता है। वेल, अच्छे से समझ में आ रहा है? तो दैट इज दैट इज क्या लिख सकते हैं बेटा? वी एवरेज बराबर total distance upon total time. Total distance upon total time. समझो कि आपने पहले D1 डिस्टेंस चला, फिर D2 चला, एंड इस तरीके से आपने अलग-अलग डिस्टेंस ट्रेवल किया। D1 डिस्टेंस ट्रेवल करने में T1 टाइम लगा, D2 डिस्टेंस ट्रेवल करने में D2 टाइम लगा, D3 डिस्टेंस ट्रेवल करने में T3 टाइम लगा। तो इस पूरे डिस्टेंस को ट्रेवल करने में कितना समय लगा, तो भी टोटल कर दिया। तो यहाँ से आप क्या कर सकते हो, एवरेज स्पीड निकाल सकते हो। ठीक है बेटे, तो आई होप कि आपको एवरेज स्पीड समझ में आया। हम्म, अब इसके ऊपर प्रॉब्लम्स कैसे रहेंगे ये देखेंगे हम। हाँ चलो, एग्जाम्पल, ए बेबी क्रॉल, छोटा बेबी क्रॉल करता है, ठीक है। A baby crawls 5 metre in 2 second, then 10 metre in 3 second and 2 metre in 1 second. Then find, find average speed of the baby, of the baby. Okay, तो चलो देखते हैं क्या होता है।
तो अभी अभी हमने देखा वी एवरेज क्या है, D one plus D two plus D three upon T one plus T two plus T three. तो डी वन कितना बेटे पांच, डी टू कितना दस एंड टी थ्री कितना दो। टी वन कितना दो, टी टू कितना तीन एंड टी थ्री कितना वन। कितना हो गया बेटा पांच, दस पांच पंद्रह दो सत्रह अपॉन तीन दो पांच एक छह, seventeen by six. So V average is seventeen by six metre per second. This is average speed in this given question. ठीक है, आ रही बात समझ में मेरी? ओके, नाउ एग्जाम्पल। मान लो बेटा कहता है कि Harsh goes to the market, market with speed v1. Harsh goes to the market with speed v1, but finding market closed, market closed, he immediately returned back, returned back with speed v2, with speed v2. Find his average speed. Average speed क्या है उसकी, ये हमें पता करना है। ठीक, एग्जाम्पल सॉरी आंसर इसका क्या हो जाएगा बेटा? तो भैया ये मान लो आपका क्या था, घर है, होम, और ये मान लो मार्केट है। ठीक, कितनी है इसके बीच का गैप, इसके बीच का डिस्टेंस कितनी है, दिया नहीं है, तो हम मान लेंगे बेटा कितना है, एक्स है। ठीक है, डिस्टेंस कितना है इसके बीच में, घर से मार्केट के बीच में ये है एक्स है।
ओके, अब बेटे <clears throat> जाते वक्त उसकी स्पीड कितनी थी? उसकी स्पीड थी we one. तो बेटे जाते वक्त टाइम कितना लगेगा? टाइम क्या होता है? Distance upon speed, x upon v one. Similarly घर से जो मार्केट तक की डिस्टेंस है वो आते वक्त भी तो उतना ही रहेगा एक्स, है ना, वो थोड़ी बदल जाएगा। घर से मार्केट के बीच का डिस्टेंस तो नहीं बदलने वाला, तो वो अब भी क्या रहेगा, एक्स ही रहेगा। लेकिन दिस टाइम उसकी स्पीड कितनी है, we to है। तो अब टाइम कितना लेगा बेटा, again distance upon speed which is v two, x upon v two. So since v average का क्या फॉर्मूला है आपके पास, टोटल डिस्टेंस। तो जाते वक्त इसने कितना चला बेटा, एक्स, आते वक्त इसने कितना चला, वही एक्स। जाते वक्त इसने कितना टाइम लिया, टी वन, आते वक्त कितना टाइम लिया, टी टू। तो ये कितना हो गया बेटा, two x upon T one is how much, x upon v one plus T two is how much, x upon v two. तो two x upon x one upon v one plus one upon v two, इस तरीके से क्या आ जाएगा, एक्सप्रेशन आ जाएगा। ये एक्स और ये एक्स कैंसिल हो गया, so how much it is, two by one by v one plus one by v two. और सिंप्लीफाई करोगे तो क्या हो जाएगा, v one v two v one plus v two, है ना। इस चीज को हम क्या कर सकते हैं, ऊपर ले जा सकते हैं। So which will be two v one we two upon v one plus we two. आ रही बात समझ में? So this is average speed in case of round journey. अगर एक तरफ आपने राउंड जर्नी मतलब जाकर घूमकर आना, जाकर घूमकर आना, ऐसा जब भी होता है तो आपको क्या करना होता है, ये वाला फॉर्मूला यूज करना है, two v one we two by v one plus we two, है ना। फॉर एग्जाम्पल अगर मैंने कहा होता कि जाते वक्त ये 30 मीटर पर सेकेंड से आ-, जाता है, आते वक्त ये 20 मीटर पर सेकेंड से आता है, ठीक है। कई बच्चे सोच में पड़ जाते हैं, सर डिस्टेंस तो दिया नहीं, टाइम दिया नहीं है, कैसे निकालेंगे? तो we have directly formula now, ठीक है। तो वी एवरेज क्या हो जाएगा, टू वी वन इस समय क्या है 30, वी टू इस समय क्या है 20, है ना, और v one plus v two क्या हो जाएगा 50। तो ये गया बेटे पांच छह के तीस, तो छह चौके चौबीस, twenty four metre per second. So we can have directly the answer, है ना, इन दिस वे। क्लियर? तो ये एक वैरायटी हो गया बेटा। नेक्स्ट क्या कर सकता है, आपसे क्या पूछ सकता है, आपको बोला, बोलेगा बेटा कि रोहन travels from A to B such that such that he travels he travels half the distance with uh, speed v1 and a remaining half remaining half with speed v2. Then find average speed. ठीक है, तो बेटे दिस टाइम क्वेश्चन इज, यहाँ पर A है और यहाँ सपोज B है, इनके बीच की मान लो टोटल डिस्टेंस कितनी है, x है, तो ये वाला क्या हो जाएगा बेटा x बाई टू और ये वाला क्या हो जाएगा x बाई।